1943 सिंगापुर, वर्ल्ड वॉर टू अपने चरम सीमा पर है। जापानी फौज ने अंग्रेजियों को सिंगापुर से बाहर खदेड़ दिया है। सिंगापुर में नेताजी सुभाष चंद्र बोस की आजाद हिंद फौज मौजूद है, जिसने अंग्रेजी हुकूमत पे जंग का ऐलान कर दिया। नेताजी बोस के आरजी हुकूमत आजाद हिंद या provisional government of free India की स्थापना भी कर दी। बहुत लोग इसे इंडिपेंडेंट इंडिया की असली शुरुआत मानते हैं। इस दौरान सिंगापुर की एक Tamil Hindu trading caste Chettiar community के पंडितों ने नेताजी को न्योता दिया कि वो चेट्टियार टेंपल में आकर एक ग्रैंड फंक्शन में आए, जहां प्रोविजनल सरकार के लिए, प्रोविजनल गवर्नमेंट के लिए फंड रेजिंग का इंतजाम किया जाएगा। चेट्टियार कम्युनिटी इंटरेस्टिंगली पहले से ही ये प्रोविजनल गवर्नमेंट की मेन फाइनेंसर्स रह चुकी थी, तो पैसा फंडिंग यहां से आता था। उसके बावजूद नेताजी ने उनका न्योता ठुकरा दिया, यह कह के कि वो मंदिर में नहीं जाएंगे जहां जाति और धर्म के नाम पर भेदभाव किया जाता है। नेताजी का मानना था कि religion and matters of state do not mix, और इसीलिए वो इसे एक रिलीजियस एंगल नहीं देना चाहते थे। पंडितों ने फिर सफाई दी कि यह कार्यक्रम किसी भी धर्म या जाति विशेष के लिए नहीं है, बल्कि सबके लिए है, एक नेशनलिस्ट इवेंट होगा। एंड में नेताजी ने न्योता को कबूल किया और मंदिर में कदम रखा, लेकिन इंटरेस्टिंगली अपने दो करीबी साथियों के साथ, जो कि उनके फौज में सीनियर अफसर थे, आबिद हसन और जमान कियानी। स्कॉलर्स का मानना यह है कि एक साफ मैसेज था। नेताजी बोस ने एक एस्टैब्लिश कर दिया था एक रूल की जो प्रोविजनल सरकार होगी, जो प्रोविजनल गवर्नमेंट होगी, उसमें एक रिलीजियस यूनिटी होगा, किसी को किसी लेंस से नहीं देखा जाएगा। लेकिन DESHBHAKT का आज का एपिसोड नेताजी बोस के बारे में नहीं है, वो एपिसोड कभी और सही। आज का एपिसोड jana gana mana के बारे में है, जो आज ही के दिन 24th ऑफ जनवरी 1950 में कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने अडॉप्ट किया था as the national anthem of India. फिर आता है 26 जनवरी। 26 जनवरी रिपब्लिक डे, शान से तिरंगा फहराया जाता है और देशभक्त गर्व से राष्ट्रगान गाते हैं। जिस गाने को लोग अक्सर बावन सेकंड के लिए गाते हैं फिर भूल जाते हैं, हम आज आपको उसी राष्ट्रगान की कहानी सुनाना चाहेंगे। जो लफ्ज हम बहुत सम्मान से लेते जरूर हैं, लेकिन उसका मतलब क्या है ये बताने की कोशिश करेंगे। jana gana mana हमें कैसे जोड़ता है ये समझने की कोशिश करेंगे। आपको शायद पता होगा कि गुरुदेव rabindranath tagore ने हमारा national anthem लिखा है। शायद आपको यह भी पता होगा कि इसके फुल वर्जन में चार और छंद या चार और वर्सेस हैं इन टोटल, माने चार और भी मौजूद हैं।
लेकिन क्या आपको इस गीत का, इस गीत से लेकर हमारे national anthem बनने तक का सफर, इसके बारे में कुछ पता है? ये सिर्फ फन फैक्ट वाली कहानी आज नहीं बताने वाला हूँ। ये कहानी हिंदुस्तान के आदर्शों की है कि कैसे गुलामी, फसाद और नफरत के बाद भी ये एकता, ये इनकलाब, ये आत्मचिंतन की जीत कैसे होती है, सेल्फ इंट्रोस्पेक्शन की जीत कैसे होती है। और इस कहानी में नेताजी और उनके साथियों का भी बहुत बड़ा रोल है, उसके बारे में बताएँगे।
नेता टाइप आधा काम मत करो, सब्सक्राइब के साथ साथ बेल आइकॉन भी दबाओ।
जनवरी 1912 में ब्रिटिश हुकूमत ने एक सर्कुलर पास किया जिसमें डिक्लेयर किया गया कि Shanti Niketan quote unquote all together unsuitable है फॉर गवर्नमेंट ऑफिसर्स की एजुकेशन के लिए। चेतावनी दी गई प्रॉपर तरीके से कि एक्शन लिया जाएगा अगर पाया गया कि कोई सरकारी अफसर अपने बच्चे को शांति निकेतन में पढ़ा रहा है। क्या पता यहाँ से पढ़कर कोई कुछ ऐसा लिख दे जिससे लोग ब्रिटिश सरकार के खिलाफ बगावत पर उतर आए। शॉर्ट में समझाने की कोशिश करूँ तो ब्रिटिश हुकूमत को शांति निकेतन से जेएनयू टाइप वाइब्स आते थे, लेकिन ब्रिटिश सरकार ने शायद थोड़ी सी देर कर दी थी क्योंकि इस फरमान के सिर्फ एक महीने पहले 11 दिसंबर 1911 को उसी शांति निकेतन में rabindranath tagore ने एक ऐसा गीत लिखा जो हजारों लाखों लोगों को बागी बना देने वाला था। गीत का नाम था Bharoto Bhagyo Bidhata. 27 दिसंबर 1911 को कैलकाटा में कांग्रेस कॉन्फ्रेंस हुआ जिसमें यह गीत पहली बार एक पब्लिक गैदरिंग में गाया गया। 28 फरवरी 1919 में Tagore बेसेंट थियोसॉफिकल कॉलेज गए। एक प्रेयर मीटिंग में पूरे कॉलेज के सामने उन्होंने अपना यह गीत Bharoto Bhagyo Bidhata इसको गाया और इस गीत का सब पर एक जादुई इंपैक्ट पड़ा। मार्गरेट कजिन्स जो उस कॉलेज की वाइस प्रेसिडेंट थी, उन्होंने अपनी ऑटोबायोग्राफी में इस गीत का जिक्र किया है। अपनी हल्की आवाज में Tagore ने एक ऐसा गीत गाया जिसका पहला वर्स जियोग्राफी सा था। हमारे देश के पहाड़ों का, नदियों का उसमें जिक्र था। दूसरे वर्स में उन्होंने इंडिया के रिलीजन्स का वर्णन किया। देखते ही देखते हम सब उनसे विनती करने लगे कि ये गाना वो फिर से दोहराएँ। हम भी जोश के साथ जय हे जय हे जय हे गाने लगे। मार्गरेट कजिन्स ने Tagore के इस गीत के म्यूजिकल नोटेशंस भी लिए और ये गीत तब से आज तक बेसेंट कॉलेज में गाया जाता है।
अब गीत के पहले वर्स को हम सब जानते हैं, पंजाब, सिंध, गुजरात, मराठा। Tagore ने अपने शब्दों से ही देश का एक नक्शा बना दिया था। मगर Tagore जानते थे कि नक्शों का खेल बहुत पेचीदा होता है। उन्होंने खुद 1905 में बंगाल का रिलीजियस पार्टीशन भी देखा था, जिसके खिलाफ उन्होंने भी आवाज उठाई थी। वो जानते थे कि देश सिर्फ टेरिटरी से नहीं होता है, देश उनके लोगों से भी बनता है। गीत के दूसरे वर्स में Tagore लिखते हैं,
अहरह तव आह्वान प्रचारित सुनि तव उदार वाणी। हिंदू बौद्ध सिख जैन पारसिक मुसलमान ख्रिस्तानी। पूरब पश्चिम आसे तव सिंहासन पासे। प्रेम हार हय गाथा।
ये जो दूसरा वर्स है ये भले ही आज हम national anthem के अंदर ना गाएँ, लेकिन इसका जो लिबरल मैसेज है, एक जो उदारवादी संदेश है, वो साफ दिखता है। हिंदू, बौद्ध, सिख, जैन, पारसी, मुसलमान, क्रिश्चियन, ईस्ट से लेकर वेस्ट तक सब लोग साथ आकर एक प्यार की माला बुनते हैं। Tagore इसी वर्स का अंत में वो लिखते हैं,
जनगण ऐक्य विधायक जय हे भारत भाग्य विधाता।
यानी एक ऐसी भारत माता जो तमाम जनता को साथ लाती है, एक करती है। You who bring in unity of the people. एक इंटरेस्टिंग कोइंसिडेंस की बात यह है कि Tagore ने अपना गीत जिस दिन लिखा उसके सिर्फ एक ही दिन बाद, उसी के अगले दिन 12 दिसंबर 1911 को किंग जॉर्ज द फिफ्थ ने बंगाल के रिलीजियस पार्टीशन के डिसीजन को रिवर्स कर दिया था। अंग्रेजी हुकूमत के खिलाफ जब लोगों ने इतनी आवाज उठाई, एकजुटता दिखाई, तो फिर अंग्रेजी सरकार को भी उस समय झुकना पड़ा था। खैर, Tagore की भारत माता हिंदू या मुसलमान नहीं थी, यह बहुत इंपॉर्टेंट है यह बात समझना। एक यूनिवर्सल गॉड है ये जो स्पिरिचुअल इन नेचर है, कम्युनल नहीं है। और ये एक एक्सेप्शन नहीं है। Tagore का इंक्लूसिव ह्यूमैनिज्म पे एक प्रिंसिपल स्टैंड रहा है। रिपब्लिक के लिए हिंदी में जो शब्द होता है गणतंत्र, अगर आप उसकी एटमोलॉजी देखें, मैंने शब्द का अगर आप मूल आधार देखें, रूट वर्ड देखें, गण means republican idea of equality. Tagore के गीत की बुनियाद यही गण है। और याद रखिए, Tagore ने सिर्फ इंडिया को नहीं, अब बांग्लादेश को भी, हाँ, आमार सोनार बांग्ला, उन्हीं की लिखी आमार सोनार बांग्ला को बांग्लादेश ने as a national anthem adopt किया। तो ऐसे महाकवि को धर्म के नाम पर या कम देश के नाम पर भी बांटा नहीं जा सकता है। शायद इसी वजह से ये गीत इतना लोकप्रिय हुआ, इतना मशहूर हुआ, लोगों को इतना भाया, क्योंकि ये narrow confines of religion and nationalism, ultra nationalism से ऊपर था, एक ब्रॉडर आइडियल दिखाता था। आ, लेकिन किंतु परंतु ये national anthem के रेस में Bharat Bhagya Vidhata was not the only one. एक और कैंडिडेट भी था। 1937 की बात है, नेताजी कांग्रेस पार्टी के मेंबर थे और उस टाइम पर कांग्रेस पार्टी वंदे मातरम को एक एंथम की तरह गाती थी। लेकिन कुछ लोगों का मानना था कि यह प्रथा बरकरार रहनी चाहिए, इसको चेंज नहीं करना चाहिए। लेकिन कुछ का कहना था कि ये एक हिंदू रिलीजियस गीत है, इसीलिए नेशनलिस्ट गैदरिंग के लिए ये टोटली फिट नहीं बैठता है। हम अक्सर आज ये बात भूल जाते हैं कि हमारे देश की आजादी किसी धर्म विशेष ने नहीं, बाकी सब लोगों ने मिलके, सभी देशभक्तों ने आजादी दिलाई थी। अक्टूबर 1937 में नेताजी ने Tagore को एक चिट्ठी लिखी कि भाई क्या किया जाए इस मसले के बारे में। Tagore का बड़ा ही क्लियर और ठोस जवाब था। उन्होंने लिखा कि क्योंकि ये गाना एक हिंदू देवी की आराधना करता है, ये एक नेशनलिस्ट महफिल में बिल्कुल नहीं ठीक बैठता है। Tagore का सुझाव यह था कि इस गाने का जो पहला वर्स है, सिर्फ वो अगर आप उसको कंसिडर करें तो काफी सुंदर है और उसमें किसी भी रिलीजन का कोई भी मेंशन नहीं है, इसीलिए पहले वर्स को नेशनलिस्ट मीटिंग में गाया जा सकता है, लेकिन बाकी नहीं। अब कुछ हिंदू पॉलिटिशियंस के बैकलैश के बावजूद बोस और कांग्रेस पार्टी ने इस सुझाव का अमल किया। उन्होंने पूरा वंदे मातरम ना गाकर फर्स्ट पैराग्राफ पर ही अपने आप को कॉन्सेंट्रेट किया, क्योंकि इसी से एकजुटता बढ़ती थी और इसी से देश की आजादी में और ज्यादा यूनिटी पैदा होती। नेताजी बोस और Tagore का बहुत गहरा रिश्ता था। अनफॉर्चुनेटली Tagore की 1941 में मृत्यु होती है, जब फ्रीडम मूवमेंट अपने चरम सीमा तक पहुंच रही थी। 1942 क्विट इंडिया मूवमेंट, 1943 subas chandra bose सिंगापुर पहुंचते हैं, आजाद हिंद फौज और प्रोविजनल गवर्नमेंट की स्थापना भी कर देते हैं। फौज में सारे धर्म के लोग थे, हिंदू, मुसलमान, सिख, ईसाई, जब साथ साथ में खाना खाते थे, साथ साथ में बंदूक चलाते थे। उसूल ये था कि जाति के आधार पर भेदभाव नहीं होगा। एक all women's regiment, Rani of Jhansi regiment की भी स्थापना की गई। सोचो 1940s में आजादी मिलने के बाद तक 1992 तक, अरे women were not even allowed into the army, आप कदम नहीं रख सकते थे। आज तक फ्रंटलाइन रोल्स में उन पर पाबंदी चलती आई है। लेकिन नेताजी ने 1940s में यह कदम इसलिए नहीं लिया था क्योंकि उनकी सोच बहुत प्रोग्रेसिव थी, जो कि थी, लेकिन उन्होंने यह कदम इसलिए भी लिया था क्योंकि वो एक सिंपल फैक्ट जानते थे, अगर हिंद को आजाद होना है तो सबको क्लास, कास्ट, जेंडर, रिलीजन सब कुछ भुला के देश के लिए एक होना होगा। इस कॉमन इंडियन आइडेंटिटी को बढ़ावा देने के लिए आजाद हिंद सरकार ने हिंदुस्तानी ज़बान को नेशनल लैंग्वेज समझा और उसके साथ साथ हर पब्लिक मीटिंग में तमिल में ट्रांसलेशन भी प्रोवाइड करवाई। फौजियों की यूनिफॉर्म के शोल्डर पीस में तिरंगे के बीच एक कूदता हुआ टाइगर का एम्बलम था, टीपू सुल्तान के एंटी ब्रिटिश बगावत की याद में। सिविलियन मेंबर्स के बैजेस का मोटो था विश्वास, एकता, बलिदान, और फौजियों के बैज पर सेम चीज दूसरे शब्दों में लिखा गया, इत्तेफाक, एतमाद और कुर्बानी। और साथ में जरूरी था एक आजाद हिंद का national anthem. नेताजी ने एक साल पहले ही जब वो जर्मनी में थे, Tagore का गीत उनका पहला वर्स उन्होंने सिलेक्ट कर लिया था। सितंबर 11, 1942 को नेताजी बोस ने हैमबर्ग में जर्मन इंडियन सोसाइटी को इनॉग्रेट किया था और वहां पर नेताजी ने ऑफिशियली Tagore का Bharoto Bhagyo Bidhata का एक 55 सेकेंड वर्जन इंट्रोड्यूस किया था। इसको chamber orchestra of radio Hamburg नामक एक बैंड ने परफॉर्म भी किया था। बोस का मानना था कि Tagore का गीत एक रिप्रेजेंटेटिव national song है जो सारे रीजन्स और रिलीजन्स को एक साथ लेकर चलता है, हमारे देश को दर्शाता है। और सिर्फ यही नहीं, Tagore ने अपने गीत में कठिनाइयों और क्रांति की भी बात की थी, जो कि आजाद हिंद फौज की हार्श रियलिटी थी, उनका सच था। तीसरे वर्स में Tagore कहते हैं,
पतन अभ्युदय बन्धुर पंथा युग युग धावित यात्री। तुम चिर सारथि तव रथ चक्रे मुखरित पथ दिन रात्रि। दारुण विप्लव माजे तव शंख ध्वनि बाजे। संकट दुःख त्राता।
यानी जिंदगी के तमाम उतार चढ़ाव और कठिनाइयों के बावजूद हम सब सफर करते रहते हैं और तुम यानी भारत माता वो सारथी है जो हमारा मार्गदर्शन करती रहती है। खूंखार इनकलाब के बीचों बीच भी हमें तुम्हारा शंख सुनाई देता है जो हमें संकट से, दुख से मुक्त करता है।
जनगण पथ परिचायक जय हे।
भारत भाग्य विधाता।
यानी उस माता की जय जो हमें कठिन हालत में भी रास्ता दिखाती है। आप अगर आंख बंद करके भी एक बार भगत सिंह, ambedkar, नेताजी बोस जैसे फ्रीडम फाइटर्स, उस, उनका जो सफर है उसको अगर आप याद करोगे तो आप समझ जाओगे कि कैसे ये गीत उनके जिंदगी की एक तरीके से तस्वीर दिखाता है, उनके कठिन सफर और उनके इनकलाब के स्ट्रगल से कैसे वो रिलेट करता है। इस गीत को नेताजी बोस ने चुना और कैप्टन राम सिंह के ऑर्केस्ट्रा को जिम्मेदारी सौंपी गई कि वो इस तराने को ट्यून दे। और क्योंकि Tagore का गीत कठिन बांग्ला में लिखा हुआ था, नेताजी ने अपने साथी कैप्टन आबिद हसन को कहा कि वो गाने को सरल हिंदुस्तानी में ट्रांसलेट करे। कैप्टन आबिद हसन ने इस गीत को ट्रांसलेट किया।
सुख चैन की बरखा बरसे, भारत भाग्य है जागा।
और ये गीत आजाद हिंद फौज का राष्ट्रगान बना। 1945 में ब्रिटिश फोर्सेस ने सिंगापुर पर वापस कब्जा जमाया। अगस्त 1945 में एक प्लेन क्रैश में नेताजी बोस की तथाकथित मौत हो गई, पर नेताजी के आदर्शों और उनके एंथम की कहानी यहां खत्म नहीं होती है। हिंदुस्तान 1947 में आजाद होता है। आजादी के दिन नेहरू एक मिडनाइट स्पीच के बाद पूरे कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में उनके साथ जन गण मन गाते हैं। 16 अगस्त 1947 को नेहरू ने लाल किले पर तिरंगा फहराया और कैप्टन राम सिंह और उनके ऑर्केस्ट्रा को दावत दी गई कि वो इस मौके पर आजाद हिंद फौज के एंथम का ट्यून बजाएं। एक साल बाद 25 ऑफ अगस्त 1948 नेहरू कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में प्रस्ताव लाते हैं कि jana gana mana Tagore के गीत का पहला वर्स जो नेताजी ने 1942 में चुना था वही देश का राष्ट्रगान होना चाहिए। सब सहमत थे। Tagore के इस ओरिजिनल बांग्ला वर्जन को ही एडॉप्ट किया गया और 24 ऑफ जनवरी 1950, आज ही के दिन 1950 के दिन ये गीत ऑफिशियली हमारा national anthem बना। इस पूरे राष्ट्रगान की कहानी में बहुत कुछ सीखने को मिलता है। भक्ति और बिगट्री में क्या फर्क होता है, रिलीजियस इक्वालिटी क्या होता है, रिपब्लिकन वैल्यूज क्या होते हैं। इन सब के साथ साथ एक आखिरी पॉइंट, आपको पता है कि Tagore नेशनलिस्ट कम और ह्यूमनिस्ट ज्यादा थे और इस सोच के चलते उनमें एक खूबी थी जो आजकल दिखने में कम ही मिलती है। यह खूबी थी ऑफ इंट्रोस्पेक्शन या आत्मचिंतन का। Tagore Bharoto Bhagyo Bidhata के चौथे वर्ष में क्या लिखते हैं, सुनिए।
घोर तिमिर निबिड निशीथे पीडित मूर्छित देशे। जागृत छिल तव अविचल मंगल नत नयने अनिमेषे। दुःस्वप्ने आतंके रक्षा करिले अंके। स्नेहमयी तुमि माता। जनगण दुःखत्रायक जय हे भारत भाग्य विधाता।
यानी घोर रात्रि के अंधकार में भी जब ये देश और उसके देशवासी पीड़ित थे, बीमार थे, तब भी भारत मां जगी रही और हमारी देखभाल की। जब हम बुरे सपनों से आतंकित थे तब उस माता ने हमें अपने गोद में लिया और हमारी रक्षा की, और इस माता ने हम सब के दुखों को मिटा दिया। Tagore का ये एक बहुत ही वनरेबल और ऑनेस्ट साइड यहां हमें दिखता है। जब ये गीत Tagore ने लिखा था तो उन्हें काफी बुरे सपने आतंकित कर रहे थे। अंग्रेजों की गुलामी, बंगाल का रिलीजियस पार्टीशन, गरीबी, भुखमरी। जब नेताजी ने इस गाने को चुना उस समय बंगाल में एक बहुत ही बुरा फैमिन का दौर चल रहा था। शायद आज के डेट में भी बहुत सारे देशवासी बुरे सपनों से आतंकित हैं। धार्मिक कट्टरवाद है, गरीबी है, बेरोजगारी है, एजुकेशन और हेल्थ केयर का बट्टा बैठा हुआ है, बड़े पूंजीपतियों की गुलामी चल रही है। इसीलिए national anthem पर सिर्फ अटेंशन में खड़े हो जाना, अपना मुंह चलाना या रिपब्लिक डे पर सिर्फ सलाम ठोक देना वही काफी नहीं है। थोड़ा आत्मचिंतन करने की भी जरूरत है। डॉक्टर बाबा साहेब ambedkar ने अपनी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के फाइनल स्पीच में खुद ये इंट्रोस्पेक्शन किया था कि 26 जनवरी 1950 से पॉलिटिक्स में तो वन मैन वन वोट होगा, पर सोशल और इकोनॉमिक लाइफ में वन मैन वन वैल्यू अब भी नहीं है। और अगर हम ये सही मायनों में ये बराबरी नहीं ला पाए तो हमारा लोकतंत्र भी खतरे में ही होगा। यही चिंता नेहरू ने भी अपने ट्रिस्ट विद डेस्टिनी स्पीच में जताई थी और इसमें गांधी, इसीलिए गांधी खुद 15 अगस्त 1947 को कोलकाता में फास्ट कर रहे थे। तो इस साल जब आप 26 जनवरी को राष्ट्रगान गाएंगे, अटेंशन में खड़े होंगे, तो गर्व के साथ-साथ थोड़ा आत्मचिंतन भी कर लीजिएगा। और चाहे हमारे देश के तरक्की के सामने कितनी भी चुनौतियां आए, याद रखिएगा कि हमारे देश के फाउंडिंग फादर्स के सामने साम्राज्यवाद और नफरत की चुनौतियां थी जो आज की चुनौतियों से बहुत ज्यादा बड़ी थी।
लेकिन तब भी उन्होंने हार कभी नहीं मानी थी। नेताजी बोस और आजाद हिंद फौज ने देश का परचम और हमारा national anthem आखिरी दम तक थामे रखा था, क्योंकि उनको पता था कि एक दिन तो हिंदुस्तान को आजाद होना ही है, अंग्रेजों को बाहर निकालना ही है और नफरत से भी हमें आजादी चाहिए। अंत में तो सत्य की जीत होगी, कितनी भी कुर्बानी देनी पड़े, जीत तो अंत में एतमाद और इत्तफाक की ही होगी। Tagore गीत के पांचवें और आखिरी वर्स में इसी उम्मीद के बारे में लिखते हैं, सुनिए।
रात्र प्रभातिल उदिल रवि छवि पूर्व उदय गिरि भाले। गाहे विहंगम पुण्य समीरण नवजीवन रस ढाले। तव करुणारुण रागे निद्रित भारत जागे। तव चरणे नत माथा।
यानी एक रात खत्म हो गई है और एक शानदार सूरज निकल रहा है, पंछी गा रहे हैं और ठंडी हवाएं सब में जान फिर से भर रही है। और उस माता की करुणा से जो हिंदुस्तान अब तक सो रहा था, अब वो जग रहा है। और सब भारतीय उस माता के चरण को प्रणाम करते हैं, उस उदार माता की जय हो। एक ऐसी भारत माता जिसके लिए हिंदू, मुसलमान, सिख, ईसाई, जैन, बुद्ध, पारसी सब एक हैं, जो धर्म के नाम पर या भाषा के नाम पर बांटती नहीं है, चाहे कोई कितना भी गणतंत्र को धर्मतंत्र बनाने की कोशिश करे। ऐसी भारत मां जो अपने बच्चों के साथ भेदभाव सहन नहीं करती है। Tagore, बोस, ambedkar के सपनों की भारत, इत्तेफाक, एतमाद और कुर्बानी का भारत। 26 जनवरी को जब आप national anthem गाएं तो इस एंथम की कहानी, इसका मूल अर्थ भी याद रखिएगा। और आज हम भले ही Tagore के Bharoto Bhagyo Bidhata की फर्स्ट वर्स ही गाते हैं एज national anthem, लेकिन उसका मीनिंग, उसका उद्देश्य, उसको समझना बहुत जरूरी है। DESHBHAKT का ये एपिसोड आपको कैसा लगा? अच्छा लगा तो कमेंट्स में जरूर एक थम्स अप डालिएगा, और बहुत अच्छा लगा तो सब्सक्राइब बटन दबा दीजिएगा। और अगर अल्ट्रा प्रो मैक्स अगर आपको हमारा काम अच्छा लगता है तो जरूर DESHBHAKT MEMBER बनिए via Patreon dot com slash the Deshbhakt. Thanks to our ultimate DESHBHAKTs, जिनकी वजह से हम ऐसे इन डेप्थ एपिसोड्स बना सकते हैं। नंबर्स की अपेक्षा तो नहीं है, बस आपका थोड़ा सा स्नेह मिल जाए और आपको थोड़ा सा अगर हम और एजुकेट कर पाए इस एपिसोड के थ्रू, तो फिर mission successful. Thanks for watching, more episodes coming up.